एलो नमस्कार किशान साथियो मेरा नाम दलभीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए एक खेति से जुड़ी नई वीडियो लेकर आया हूं इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ कि गवार की खेती किस तरिके से गरे जिससे में ज़्यादा से ज़्यादा इंकम प्राप्त हो गवार की खेती के लिए उप्यू कुछ में कौन सा है गवार की खेती के लिए फसल सकर पनाना क्यों जुरूर यह है गवार की खेती के लिए कौन सा भीज़ का सुनाओ करे कौन-कौन सी उन्त किसमे है किस तरह में भीज़ का उप्चार करना है और इसके लिए भीज़ की मातरह कि कितनी जुट पढ़ेगी इसकी कहती इस सित्हता ऐसी चहतरों कि जाती है गौ़ार के खेती के लिए जल्प परवंदन का होना बहुत जूरा है। और इसमें कीट परुदन वरोग परुदन भी बहुत जूरा है। इसके जाशेमें करते हैं hadr abrad करते है कि यसकी बजाए किसमाक्रान कौन कोनłych सब्साव्दाने रखें। इससके कि 20 गाउं क्रोन 100% तक हो जिससे कि हमें कम खर्चवा कम समय में ज्यादा से ज्यादा फसल की पैदावार परापत हो जिससे कि हमें एक अच्छे इंकम परापत हो इस वीडियो को अंत तक जुरूर देखे ताकि आपको खिती से जुरूरी से भी जानकारी परापत हो अगर परापत हो जाता है इसका अच्छा दाम भी मिलता है इससे किसान सलाना लाखोर उपए की कमाई कर सकती है इसकी खेती मुक्यतों पर राजस्तान हरियाना उत्तर पदेश एंपिवा माहराष्टर के कुछ इस्यों में की जाती है माहराष्टर में लगबग नो एक्टेश चेतर में इसकी खेती की जा रही है कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पशूँ को गवार खिलाने से उनमें ताकत आती है तो धारू पशूँ की दूद देने की समता में वर्दी होती है गवार से गौंद का निर्मान भ होता है गवार फली से स्वादिष्ट सब्जी बनाई जाती है इसका इस्तेमाल दाल था सूप बनाने में भी क्या जाता है ग्रामिन चेतरों में यह एक काफी लोग विडिया फसल है हलो नमस्कार मेरे शूटूप चैनलन में आपका स्वागत है मेरे शूटूप चैनलन का नाम इनियन टेकनिकल फार्मिंग है आज मैं आपको संकर सिड्स वरैट्टी की कुछ वी सहस्ताओं के बारे में बताता हूं संकर सिट्स वराइटे के बैदावार अच्छी होती है यागवार बिलकुल वाइट रंगा होता है इसकी वाई हर्याना राजस्तान लगबग सभी राज्यों में की जाती है एक अंकड के लिए तीन किलो बीज प्रियापत रहता है इसकी बिजाई मद्यावाल की मिट्टी में की जाती है और लग बग सभी राजर की मिट्टी में इसकी बिजाई की जा सकती है अगर जमीन अलकी है तो इसके चार किलो बीज प्रेंकड प्रियापत रहता है इस वराइटे की ववाई आप मैई, जून, जुलाई के फेस्ट विक तक कर सकते हो इस वराइटे में किसी भी प्रकार की कोई विमारी नहीं आती है। चेत्रों में, नंबर 12 खर्पतवार की रोगताम, नंबर 13 दिन के बाद निराई या गूडाई, नंबर 14 तिन बाद शिचाई, नंबर 15 जल का परबंदन, नंबर 16 कीट वा रोग का परबंदन, नंबर 16 इंसेक्टिस साइड वेट टोनिक का सप्रे, नंबर 16 कटाई, फिर कडाई, फिर पंदन, ये मुक्के सावदानी है, जो में गौर की फचल में रखनी चाहिए, गौर की खेति के लिए उप्यूकत समय, गौर की खेति खरीब और गर्मी के मौसम में की जाती है, काले इन फचल की बुआई के लिए मई मेंने का परतम खोड़ा उप्यूकत समय है, जाई आप नेरी पानी से भी कर सकते हैं, देरी से बुआई करने पर पैदावार पर प्रतिकल प्रुबाव पड़ता है, वर्षा रितुक की फचल की बुआई के लिए जून वा जुलाई उप्यूकत समय है, वर्षा दारी छेतरों में जुलाई मा में वर्षा आगमन के समय ही गवार की पुआई कर देने चाहिए, बजार में बाजरा की बहुत सी वराइटियां प्लुब्द होती है, मई मैने में अगेत्ती वराइटी, जुन जुलाई में हम पचेत्ती चुनाओ करते हैं, खेत का चुनाओ, इसके बाद हम बाजरा की बिजाई के लिए हम खेत का चुनाओ करते हैं, अगर पहले उस खेत में सर्सों की बिजाई की थी, तो सर्सों के फनों को रोटोवटर की सायता से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे, ताकि सर्सों क पिरानी है तो आप रोटावेटर की सायता से दो तीन बड़ जुताई कर दे फिर आप हैरो की सायता से उसकी एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे या फिर आप कल्टिवेटर की सायता से एक गहरी जुताई कर दे अगर खेत नहरी है तो उस खेत को लेजर लेवलोर की शायता से संतल कर दे ताकि खेत की सिचाई अच्छी तरक्षी हो जाई मिट्टी की जांच सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा ले जिससे हमें या पता सब जाता है कि की ए मिट्टी में कौन-कौन से पॉशकत्तों की कमी है वो खेत की मिट्टी किन-किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टी में कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे केहू, चन्ना, अरहर, शर्सू, राया, बर्सीन, गन्ना, अलू, मक्का, बाजरा, कपास मिट्टे की जांच से हमें यह पता जल जाता कि इस मिट्टे का पियेच मान कितना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जांच, अगर आप फसल की विजाई के लिए नारी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह अशभी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज-कउन-कौन सौपती से तक हो जाता है अगर आप टिवल के पानी से फसलों की विजाई करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जाँच करवा ले अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का PPM जजड़ा हो सकता है और बीज गंकूर्ण के समय ये एक समस्या बन जाता है अगर पानी का PPM 1000 से कम है तो ये साभी परकागी फचलों के लिए अच्छा है और इस Mutta 100 परतिसुद हो जाता है अगर पानीका PPM 1000 से जाजä जाता है तो इसमें साइध गांद कोई सही तरिकबा की से नहीं होता है इसलिए पानीकी जांश करवाना बहुत жен ही है गौर की फचल में मेट टिवल के पाने का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे गौर की फचल ची नहीं होती है अगर सिचाय के लिए जूरत पड़े तो हमें नेरी पाने का ही इस्तेमाल करना चाहिए खेत की तियाई हुए गोबर की खात, अगर आप खेत में गोबर की खात का इस्तिमाल करते हैं तो आट से दस टॉली एक अंकट के लिए प्रयापत रहती है गोबर की खात जमिन में अच्छी तरह भीखे कर जमिन को सम्तल कर देना चाहिए गवार की खेते के लिए भूमी, गवार की खेते के लिए उंचित जल निकास वाली दोमट वा बलूई दोमट मिट्टी सरोत्म रहती है, यह फसल सिंचित वा ऐसंचित दों चेतरों में सफलता पुरू कुगाई जा सकती है, अलकिसारी वा लवनिय भूमी जिसका प्याच मान साड़े साथ से साड़े आठ तक हो, वहीं पर गवार की खेते असानी से की जा सकती है, गवार के लिए एक जुताई मिल्टी पर लटने वाले हल या डिशक हैरों से क्रोश जुताई कर पाटा लगा देना चाहिए, इसके उपरांत एक कल्टिविटर से जुताई प्रियाप अपते हैं, गवार फसल के लिए जलवायू, गवार एक सुका सहन करने वाली गरम जलवायू की फसल है, यह उन्च चैतरों में असानी से उगाया जा सकती है, जहां पर ओसी वार्षिक वर्षा 30-40 cm तक होती हो, विजों के अंकूर्ण वार जड़ों के विकास के लिए 25-300 cm के निचे ताब मान उप्यूकत होता है, गवार एक परकास से विदन से फसल है, अता इस फसल में फूल वया फलियों का निवान के वर्षिक के मौसम में ही होता है, अता दिक बारिस वर्षांत वा ठंड़ को यह असानी कर पाती है, जिन चैतरों में अता दिक गरमी पड़त है, पंतु सिचाएगी सुविद्धा उपलब्ध है, वहाँ पर गवार की खेती से बरपूर पैदावार दी जा सकती है, सुशक और अज सुशक दोनों दसाओं में इसकी खेती असानी से की जा सकती है, गवार एक उसन कटे बंदिया फसल है, जो अठारा से तीस डिग्री स प्रोटेशन के नाम से भी जाना जाता है, किसे निश्चित भूमी में निश्चित समयबारी फसलों को लगातार अदल बदल प्रोटेशन के लगाता है, प्रोटेशन के लिए भूमी में मुझूद पोशक दत्तों के उसलोपयों किसे भूमी की बहुतिक और जेविक सित्ति में संतुलों बनाये रखना होता है, लगातार फसल्चकर अपनाने से किसान भाई को फसल में आने वाली की तरह की परिशानियों से चुटकारा मिलता है फसल्चकर का इस्तेमाल कर किसान भाई अपनी भूमी में से लगातार अच्छी फसल ले सकते हैं और इसके पनाने से खेत की उरुक सकता भी बनी रहती है जबकि एक ही फसल को लगातार उगानी से किसान भाईयों को फसल की कम उपज मिलती है और एक ही फसल को खेत में लगातार लगाने से मिट्टी में बीजनित और मर्दा जनित रोग भी बढ़ जाती है जिसके कारण बूमी में विशेले गुण आजाती है बूमी के अंदर विशेले गुण उत्पन हो जाने पर बूमीहें पाय जाने वारी चोटी प्योगे मित्र की टनेश्ट हो जाती है और बूमी देरे-देरे बंज़ रूप जान करने लगती है फसल चक्कर के फाइदे फसल चक्कर के बनाने से बुम्मी की उर्ख सकती बनी रहती है फसल चक्कर के बनाने से बुम्मी में अमलिय और सारी गुंड पोस्कततो और जविक पदार्तों की मातरा संतुलित रहती है फसल चक्कर के अपनाने से फसल में कई तरह के कीट और बीज जनित रोग नहीं लगती है इसके अपनाने से फसलों में पैदावार अधिक मातरा में प्राप्त होती है जिसके गुणबता भी अच्छी पाई जाती है बूमी में फसल चक्र बनाने से रसाइनिक उरोग कम आतरा में इस्तेमाल किया जाते है जिससे मिट्टी दुस्षित होने से बचती है फसल चक्कर अपनाने से फसलों में रोग भी कापी कम ही देखने को मिलती है जिसकी वज़ाई से किसान भाईयो दोरा रसनेक दोयाओं पर क्या जाना वाला कर्ची भी कम हो जाता है फसल चक्कर के दोरान फली वाली फसलों के बोने पर खेत में नाइट्रोजन की पूर्ती बनी रहती है फसल चकर अपनाने से खेत में खरपतवार में कमी देखने को मिलती है क्योंकि फसल चकर के दुरान अधिक गुड़ाई वाले फसलों को बोने पर खेत में खरपतवार नश्ट हो जाते हैं अधिक पुसंद तक तो गरण करने वारी फसलों की खेती के बाद खेत को एक वार खाली छोड़ देना चीए किसी भी विशेश रोग के लगने पर उस फसल को लगातार खेत में नहीं उगाना चीए जिन फसलों की जड़े अधिक गराय में जाते हैं उन फसलों के बाद जिन फसलों की जड़े कम गराय में जाते हैं उन्हें उगाना चीए आज फसलों के उगाने के बाद दो से तिन साल में एक बार धनलनी फसल को जुरूर उगाना चीए देख गुडाई वाली फसलों के बाद कम गुडाई की जूर्ट वाली फसलों को उगाना चीए देख सिचाई वाली दान जैसी फसलों के बाद कम सिचाई वाली जूर्ट की फसलों को उगाना चीए अधिक उर्फ लेने वाली फसलों के बात जिन फसलों के उरुक की का पिकम आवसकता ह instagram है उन्हें उगानाची है इस प्रकार हमें फसलते कर अपनानाची है बीज का चुनाओ, हमें एक ऐसी वराइटी का चुनाओ करना होता है जो वराइटी अच्छा उत्पादन देती हो, जिसका उत्पादन ज्यादा से ज्यादा होता हो और जिसकी मार्केट में बहुत ज्यादा मांगो और उसका बाव भी अच्छा हो क्योंकि एक बड़ी अक्वालिटी का बीजी हमें एक अच्छा उत्पादन और मुनाफ़ा दे सकता है बीज की उनत किसमे गवार की उनत किसमे बजार में गवार की कई उनत किसमे देखने को मिल जाती है जिनें चारे दाने और अरीफलियों के दार पर तीन बागों में बाटा गया है उनत किसमे इस प्रकार है दानों के लिए उनत किसमे अज़ी 365, अज़ी 563, 220 अरीफलियों तो उनत किसमे IC 83, M 83, Pusamosmi अरेचारे के लिए उनत किसमे ये मुख्यत अरेचारे के लिए उप्योग की जाती है बुंदेल गवार 3, गवार करनती, बुंदेल गवार 2, गोराट 80, बुंदेल गवार 1 अगर आप पैदावार के लिए उपयोग करते हो तो दाने वाले उनत किसमों का ही चुनाव करना चाहिए अगर आप अरेज चारे के लिए उपयोग करते हो तो अरेज चारे वाले उनत किसमों का उपयोग गवार के बीजों की मातरा वह बीज उपसार यदि आप गवार की फसल दानों और अर्यूपलियों के लिए करना चाहते हैं तो एक अंकड के लिए दाने की फसल के लिए 5-6 किलो बीज प्रियापत रहता है और अरिखाद फसल में 15-16 किलो परतियंकड बीज की जूर्ट होती है इसके लावा आप रेचारे के लिए फसल का उप्योग करना चाहते है तो 16-17 किलो बीज परतियंकड की जूर्ट होती है इन विजो को खेत में लगाने से पहले उन्हें कैप्टान या बावस्टिंग की उच्छित मातरा में उप्चारित कर लिए एक एक्टर के खेत में 200 ग्राम की मातरा वारी दो पैकट वार जूर्ट की जूर्ट होती है सबसे पहले हम फंगिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं फिर इंसेक्टिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं और इंसेक्टिशाइड द्वाउं से उप्चारित करने का मुख्य उद्देश्या दिमक जैसी रोक्ताम के लिए किया जाता है और राज्योवियम कल्चर का उप्योग खेत में जिवाणों की संख्या बढ़ाने के लिए उप्योग किया जाता है जिससे खेत में जिवाणों क कि संक्या बढ़ जाई जिसे की एक अच्छी फ़सल पराप्त हो गवार फ़सल में खा देयों और वरक गवार दलानी फ़सल होने के का नाइट्रोजन की कुछा परती वातावरन की नाइट्रोजन को जोड़ों में उपसित पांट और एक्तरत की लिए जाती है लेकिन फ़सल की पावर रेंबी का वस्ता में पौशक तत्तों की फुर्ति के लिए 20 किलो नाइट्रोजन वाज 40 किलो फासपोर्स परती एक टेर परापत रहता है पूरों नाइट्रोजन वे फासपोर्स की मातरा बवाई के समय खेत में डाल देनी चीए इसके तरित गवार की बिजाई क बवाई से पहले राज जोबियम कल्चर की 600 गराम मातरा को एक लेटर पानी वाज डाइसो गराम गुड के गोल में 15 किलो गराम भी इसको पचारित कर चाहा में शुका कर बोना लाब दया करता है खेत की तेरी के समय पांच टन गुबर या कंपोस्ट कार्ड या दो तिन वर के कुंडों में अथा सीडर की साहिता से करेक कुडों में पुदों की जुडों के पास वर्षा जल से भी अधिक संग्रित होता है जिससे पैदावार अधिक मलती है और फसल की देखवाल करने में भी असानी रहती है गुवार के बवाई 35 से पंक्ति की दूरी 45 से 50 सेंटीम करने चीए घराई चार से पाँं सेंटीमेटर पर करने चीए बौय के समें बूमिय में प्रियापत मादर हमेश्य जिससे बीज इसकी में 4030 पर खरपतवार नहीं होगे। एक्टेर के दर्से खेत में बुवाई से पूरों मर्दा की उपरी आठ से दस सेंटिमेर से चत्ताइबर चटकाओ कर खत्तर पार नियंतर पाया सकता है। खरपतवारों के नियंतर नहीं एक्टू फसलों की बुवाई के दो दिन पर चाथ पैंडा मेलिध्यान 30% इसी का भी छटकाओ कर सकते हैं। पिजाई के 30 दिन बाद खेट में खरपतवार उगने के बाद हमें उसकी निराय या गुड़ाय आचसे ऑी कर दयानी चाहिए। अगर खेट की से चाहिए करनी है तो 30 दिन बाद हम खेट की से चाहिए कर सकते हैं। जल परबंदन अगर खेत में पानी का बढ़ाव ज़्यादा हो सकता है तो हमें उसके जल निकासी का परबंदन करना चीए क्योंकि गौर की फचलों में ज़्यादा पानी की जूट नहीं होती है गवार की फसल में कीट वा रोग फ्रवंदन दिमक फसल के पोदों की जोड़ों को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बॉआई से पहले अंतिम जुताई किसमें खेत में किलून पोस एक पाइंट पांच पती सतिया कलोरिफाइस पाउडर 20 से 25 किलो परती एकटर की दर से भूमिय में मिलानी चाहिए बॉने के समय बीज को कलोरिफाइर इस केट नासक की 2 मिली लेटर मातरा से पती किलोग्राम बीज की दर से भूमिय में मिलानी चाहिए नमबर दो कातरा इस कीट की लट पारंबे का वस्ता में फसल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके नियंतन के लिए खेत के आस पास पाई रहनी चाहिए तथा खेत में प्रकॉप होने पर मिथाईल पैराथियोन या क्यूनोल फास एक पाइंट पास पते से चून की 20 से 25 किलोग्राम आतरा पत्ती अकड़ की दर से बुरुकनी चाहिए मोहिला या किट पोदक के कमल बागो का रशुक्स पर फसलों को आनी पुचाते है इसके नियंतन के लिए ट्रकॉप हो पानी में गोल बनाकर पत्ती एक्टर की दर से चुटकाओ करना चाहिए वेक्ट्रियर बलाइट यागवार की बहुता निकर बिमारी है इस बिमारी के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस बिमारी के नियंतन है तो रोग रोधी किस्मों का उगाना चाहिए बिज को दो ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से परती किलो बिज की दर से उपचारीत करकर बोना चाहिए चाचिया इस रोग के कांड़ पोद्य के उपर स्पेद रंगे पाउडर का आवरन बन जाता है इस रोग के नियंतन है तो 25 किलो ग्राम भुवाई के 30 से 40 दिनों बाद खेत में फुटाओ बढ़वार और फूलों की संक्या में जबर्दस्त वद्दी करने के लिए हमें पलानोफिक्स और कल्टार जैसे टोनिक का इस्तेमाल करना चाहिए इसका उभ्यों करने से फूलों की संक्या में जबर्दस्त वद्धी होती है, फलियों की संक्या ज़्यादा से ज़्यादा बनती है, फूल जड़ते नहीं है, 15-20 दिनों के अंतराल में हमें 2-3 स्प्रेक करने चीए, चिपपवाय रहतेला की रोकथाम के लिए हम मोनो क्रोटो इमडिकलोराइड या टाटा का असा टाप जैसे दुआए यहों का फिटकाव करना चीए, अन्य केटवाय रोक के लिए आप अपने नजदिक की डोक्टर से भी संपरक कर सकते हैं, इसके बार जैसे ही पैदावार या फसल की कटाई सुरू हो, इसके बाद हमें इसकी फसल क पंडान कर देना चीए, अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आए तो इस उडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और इंडियन टेक्निकल फर्मिंग को स्क्राइब करें, धन्यवाद